नोट पैम और पह होuden 6 क कोई और रहे की षच्पिम आuras a ok कि में गुरुप्स में डिवाइट कर दिया है एक जैसे एक जैसे कटेगरी को एक गृप में एक जैसे कटेगरी को एक गृुप में ताकि आप को इजी रहेगा सारी सी समझने में आज कुछ इस समझ में आ रही है नहीं आ रही है रेंबो सर्विस आई यह जल्दी भाई वेटिंग रूम जिनको साउंड नहीं आ रहा है वो अपनी तरफ से उनकी हेल्प कर दीजिए लोग बता दीजिए कैसे साउंड आएगा उनका साउंड नहीं आ पा रहा है वो बोल ला है क्या हो गया परदेशी साहब कहां चले गया अब आप तो जॉइन थे चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं ठीक है ओके लेट्स बिगें तो ये है स्क्रीन शेयर कर दूं मैं आप लोगों ताकि आपको सारी चीजे समझ में आ जाएंगे विंडोस फोटो कीवर शेयर रे बाई चल्दी आओ ये लोग एक तो आ रहे हैं हैं इस पीज़े हैं इस टीक है चलिए लीपक जी रेज हैंड कर रहे हों क्या बात है मैसेज मैसेज कर दो मैसेज चलिए स्टार्ट करते हैं ठीक है जो हमारा टॉपिक है वह बहुत इंपॉर्टेंट है कि हमारा बिजनस ही होता है कैसे होता है क्या होता है अभी समझेंगे बाद में कोश्चन असर भी लेंगे पहले थोड़ा सा एक सरसरी निगा डालते हैं कि क्या क्या चीजे हैं कैसे हैं क्या है सबसे पहले नमबर पे तो rules of success है जो पहला rule है success का नमबर वन पे है show up show up means दिखना आपको present होना वो आपने पहला step complete करा कितने लोग आपाई कितने लोग नहीं आपाई जिन्होंने payment भी कर दिया उसके बाव जूद भी नहीं आपा है यह 13 rules हैं यह हम लेंगे सारे एक एक करके हो सका तो daily meeting करेंगे नहीं तो आज तो लेंगे लेंगे ठीक है अब एक question जो सबसे पहले number पर मैं करना चाहता हूँ आप लोगों से आप लोग उसको ध्यान से सुनिए जादतर लोग मेरे पास phone करते हैं call करते हैं और मुझे से पूछते हैं कि सर हमें fund कैसे मिलेगा fund कैसे मिलेगा सर यह गलत question आप यह पूछते हैं कि कैसे मिलेगा कैसे नहीं आपको ढूनना होता why कि आपको मिले तो आपको क्यों मिले मुझे क्यों मिलता है उसका reason वो मैं last में share करूंगा कि मुझे क्यों मिलता है आपको क्यों नहीं मिलता यह सीखिए कि क्यों क्यों आपको ही दे कोई fund reason हो ना उसके तो फिर हाओ अपने आप होगा टैपस अब बिजनस देखिये एक में किते टीए के बिजनस होता है एक होता ईसल परोपरइटेशिप होता है पार्टनर्शिप होता है लिमिटेड कंपनी कॉर्परेशन एक यह वला है हमारा नॉन प्रॉफिट यह वाई बिजनस है इसको समझना जरूरी है इसको अगर समझेंगी नहीं तो दिख्कत है क्योंकि कोई भी काम करते हैं तो उसको समझना जरूरी है मेरे पास बहुत सारे लोग बोलते गए है यह तो मिलता नहीं तुमें कहा से मिल जाता है क्यों कि मुझे कैसे मिलता है क्यों मिलता है आपको भी मिलेगा 1 million isn't that big 1 million को बहुत बड़ी रखम नहीं बहुत छोटी रखम और आज से हम लोग जोएंग करेंगे और आप देखिएगा कि आपके लिए भी यह बहुत छोटी रखम होने वाली हम फोकुस करेंगे इंकम पे इंकम है कि मेन हैं कम हमारे लिए इंकम नहीं होगी कुछ भी नहीं होगी तो अब करेंगे तो आप टीम हाईर नहीं कर सकते हैं स्टाफ नहीं रख सकते आप अपना प्रमोशन नहीं कर सकते हैं इंवस्ट नहीं कर सकते हैं आप सो नहीं सकते हैं गो बिक और गो होम आपको बड़ा बनना है बिक बनना है नहीं तो घर पर जाना एड़ इंकम के लिए आपको इनकम इसकिल्स की जुरुवरत होगी भाई दो लोग और आ गए एक सेगन में जल्दी आईये लेज़ेजृटा फट आएये इंकम इसकिल्स की जुरुरत हो गी कौन-कौन सी इंकम ईसकिल्स होती है house बात करेंगे अभी है o multiple flows आपको multiple flows की जुरूरत है कैसी इंकम होती कौन को से होती यह देगे एक होती earned income एक होता profit income एक होता interest earned एक होता है dividend income और एक होता है rental income एक होता है capital gains एक होता है royalties हम सारे topic पर विसार से भी बात करेंगे लेकिन आज time glance एक सरसरी निगार डालेंगे उसके बाद में आप लोग जो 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 चीज बोलेंगे हम उसको clear करते रहेंगे जो आप बोलेंगे उसको डेली डेली कर लेंगे मीटिंग कोई मसला नहीं कोई issue नहीं है do your own math आपको सबसे पहले नमबर पर math करना होते है do the math life में आगे बढ़ना है life is a number game numbers आपको चाहिए तो numbers बहुत जुरूरी है आपकी life में तो अभी हम बताएंगे कैसे math करना है आपको आप अपनी math करिएगा फिर हम से अरे बाए आज़ाओ सबसे पहले नमबर पर यह बात ध्यान करिए कि आप की जो संस्था है तो उसमें आप किस theme पर काम कर रहे हैं किस चीज़ पर काम कर रहे हैं एक particular problem हो उसको आप solve करें क्यूंकि आप जब भी project proposal डालेंगे या कुछ भी डालेंगे तो आपको target लेके चलना पड़ेगा जैसे म poverty गरीबी पर काम कर रहे हैं आप महिलाओं के उपर काम कर रहे हैं तो एक प्रॉब्लम होनी चाहिए वर्निंग प्रॉब्लम हो जिसको आप solve करना चाहते हो उसकी condition solve होगी और वहीं से cash flow होगा वहीं से सारी चीज़े होगी स्मॉल बिजनस नेवर सर्वाइब फिर आपको देखना होगा कि आप यह पहला इस चपे के audience आपको देखने कि आप बच्चों के लिए काम करते हैं education के लिए मंदब किस field से हैं आप यह आपको clear होना चाहिए एक निश्च पकने यह नहीं कि सब तरफ भाग रहे हैं कि यह अब आपको बात करेंगे वहारा ठीची वह नहीं कि बात करेंगे शारी चीजा कर आपको कि अशों में को अपनी बात मन वाना जिसको आपको बोलते हैं करना बीद अट उटरे जाए दा है आप चाहे कच्छवा हो चाहे खरगोश हो लेकिन चलें जरूर फिर आएगा 20 रूज्व ओफ क्लोज इंग डील एक डील को क्लोज करने के लिए 20 रूज चाहिए होता है कम से कम 20 रूज एक जो डील आपकी डील होगी उसमें 20 रूज आपको चा यह हैं 20 rules, always remain seated, always present your proposal in writing, आपका proposal कैसा होना चाहिए, वो हमेशा writing में होना चाहिए, always clearly communicate your proposal, आप अपना proposal बिल्कुल clear communicate करें, always maintain eye contact, always have pen, आपके पास pen हो, humor हो, आपके पास, जो pressure को कम करें, always ask one more time, always have an excellent, इस तरीके से 20 हैं, ये 20, एक bonus भी है, 21 में हैं, मैं दे दूँगा सब दे दूँगा अपको, फिर हमें follow up करना होता है, follow up क्या चीज़ होती है, कि आधिकारी से कैसे मिलना है, कैसे बात करना है, day one कैसे contact करना है, day two कैसे contact करना है, day three, ये हमारा 365 days का है, 365 दिन आप किस से कैसे contact करेंगे, अलग-अलग way में, follow up सबसे main होता है, क्योंकि follow up अगर नहीं तो कुछ भी नहीं, कैसे आप follow up करते हैं, कौन-कौन से तरीके हैं, वो मैं आपको दूँगा, कौन-कौन से टूल्स हैं, ठीक है, टूल्स दूँगा मैं आप, ways, कितने तरीके से आप follow up करते हैं, follow up basics हैं, types of follow ups है, calls, कि call आप जो करते हैं तो कैसे कितने तरीके की call करना होती आपको, mistakes, जादतर लोग mistakes क्या करते हैं, follow up में, call में, project proposal में, most effective strategies दूँगा मैं आपको, कि कौन-कौन से strategies हैं, जिनको आप use करके, इसमें एक strategy टेलीग्राम भी है, what's up भी है, ठीक है, हाँ, यह हमारा CSR fund है, यह CSR fund जहां से मिलेगा, यह वो है, यह projects है, Central Government के 11 projects है, CSR के साथ project है, foreign funding के साथ project है, COVID-19 के emergency fund है, इस तरीके से आपको यह मिलेंगे project proposal जो भी हैं आपके, यह Central Government के, Earth Day, Road Safety, यह सब projects हैं, भी हम बात करेंगे, इन पर Corona का project है, यह सब हम बात करेंगे, हाँ, यह website note कर लिए, यह main websites हैं, यह ministry की websites हैं, चार websites हैं, इनको note कर लिए, यह link बहुत important है, इनको आपको यहीं से सारा काम होगा, यह CSR है, हाँ, यह जो आप project बनाते हैं, तो project में सबसे पहले नमर पर देखिए, उसमें cover एक होगा, cover letter होगा, organization profile होगी, प्रोफार्मा होगा, आपका investigator profile होगी, list of beneficial format होगे, अभी तक आपने जो भी project, proposal जो भी बनाया है, तो इन इन topics पे, इन इन चीज़ों पे होना चाहिए, मतलब ऐसे पूरी एक file बनना है आपकी, यह यह चीज़े हैं, ठीक है, यह website है, यह website है, यह वाली है, क्रिशी एवम, किसान के लिएन भी बाग, department और agriculture, farmers, welfare, यह, इनकी जुरूरत नहीं है, ठीक है, अब हम आजाते हैं, अपनी screen पे, हाँ, आप जिस चीज़ पर भी जो भी चीज़ चुरू करना चाहते हैं, वो आप करें, उसमें कोई issue नहीं है, उससे पहले, मैं थोड़ा सा एक और आपको चीज़ दिखा रहा हूँ, project थोड़ा सा और दिखा दूँ मैं आपको, वीडियो किदर गई, एक्स, मैं झाय हूँ, आपको चाहा हूँ, झाय हूँ, पैसून कर चाहा हूँ, जब कर दो को ऩूपसर आपको,